अधर्मा
अधर्मा
भिभवात् कृष्ण।
विभवात् कृष्णा।
अधर्मा भिभवात् कृष्ण।
अधर्मा विभवात् कृष्णा।
प्रदुष्यन्ति।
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 कुलस्त्रियः।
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 अधर्माभिभवात् कृष्ण।
अधर्माभिभवात् कृष्णा।
अधर्माभिभवात् कृष्ण।
अधर्माभिभवात् कृष्णा।
प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः।
प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
स्त्रीषु दुष्टासु
स्त्रीषु दुष्टासु
वार्ष्णेय।
वार्ष्णेय।
वार्ष वार्ष
वार्ष्णेय
वार्ष्णेय।
वार्ष्णेय।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
जायते वर्णसंकरः।
जायते वर्णसंकरः।
जायते वर्णसंकरः।
जायते वर्णसंकरः।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
जायते वर्णसंकरः।
जायते वर्णसंकरः।
अधर्माभिभवात् कृष्ण।
अधर्माभिभवात् कृष्ण।
प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः।
प्रदस् प्रदुष्यन्ति कुल कुलस्त्रियः।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय।
जायते वर्णसंकरः।
जायते वर्णसंकरः।
अधर्माभिभवात् कृष्ण प्रदुष्यन्ति कुलस्त्रियः।
अधर्म।
स्त्रीषु दुष्टासु वार्ष्णेय जायते वर्णसंकरः। अर्जुन कह रहे हैं कि कृष्ण, हे कृष्ण, अधर्माभिभवात, अधर्म अर्थात पाप के बढ़ जाने से, अधिक पाप बढ़ जाने से क्या होता है? कुलस्त्रियः, कुल की स्त्रियां प्रदुष्यन्ति, अच्छी प्रकार से दूषित हो जाती हैं।
वार्ष्णेय, हे वार्ष्णेय, हे श्री कृष्ण, स्त्रीषु, स्त्रियों के दुष्टासु दूषित हो जाने पर वर्ण संकर वर्ण संकर जायते उत्पन्न होता है। अर्जुन कह रहे हैं श्री कृष्ण जी से कि हे कृष्ण, जब अधिक अधर्म बढ़ जाता है, पाप बढ़ जाता है तो कुल की स्त्रियाँ दूषित हो जाती हैं और कुल की स्त्रियों के दूषित होने से वर्ण संकर उत्पन्न होता है। उनकी जो संतान उत्पन्न होती है, वे वर्ण संकर उत्पन्न होती है। और वर्ण संकर से क्या होता है, सो अगले श्लोक में बता रहे हैं। संकरो नरकायैव
संकरो नरकायैव।
संकरो नरकायैव
संकरो नरकायैव।
कुलघ्नानां कुलस्य च।
कुलघ्नानां कुलस्य च।
कुलघ्नानां कुलस्य च।
कुलघ्नानां कुलस्य च।
पतन्ति पितरो ह्येषां
पतन्ति पितरो ह्येषां।
पतन्ति पितरो ह्येषां
पतन्ति पितरो ह्येषां।
लुप्तपिण्डोदकक्रियाः।
लुप्तपिण्डोद लुप्तपिण्डोदक्रिया।
लुप्तपिण्डोदकक्रियाः।
लुप्तपिण्डोदकक्रिया।
क्रियाः।
क्रियाः।
संकरो नरकायैव
संकरो नरकायैव।
कुलघ्नानां कुलस्य च।
कुलघ्नानां कुलस्य च।
पतन्ति पितरो ह्येषां
पतन्ति पितरो ह्येषां।
लुप्तपिण्डोदकक्रियाः।
लुप्तपिण्डोदक
क्रियाः।
दकक्रिया।
संकरः नरकाय एव कुलघ्नानां कुलस्य च। पतन्ति पितरः हि येषां लुप्तपिण्डोदकक्रियाः। अर्जुन कह रहे हैं कि हे श्री कृष्ण, संकरः वर्ण संकर कुलघ्ना नाम कुलघातियों को च और कुलस्य कुल को नरकाय नरक में ले जाने के लिए एव ही होता है।
लुप्त पिंडोदक, लुप्त हुई पिंड और जल की क्रिया वाले, अर्थात क्रिया श्राद्ध और तर्पण से वंचित एषाम इनके पितरः पितर लोग ही भी पतंति अधोगति को प्राप्त होते हैं। अर्जुन कह रहे हैं कि हे श्री कृष्ण, जब वर्ण संकर उत्पन्न होता है तो उस वर्ण संकर से वे जो कुलघातियों को और कुल को सबको वे नरक में ले जाने के लिए ही होता है। और उससे जो पिंड और जल की क्रिया साध तर्पण है, ये भी सब उससे वंचित रह जाती है, क्योंकि अपने श्राद्ध क्रिया में पुत्र ही पिता, बाबा, दादा, दादी को जल दे सकता है। और जब वर्ण संकर होता है तो वर्ण संकर में तो ये पता ही नहीं होता है कि कौन किसका पुत्र है। इसलिए ये साध्य तर्पण आदि की जो क्रिया है, ये भी लुप्त हो जाती है और जो पितर होते हैं, ये भी नरक में चले जाते हैं। इसलिए आगे श्लोक में कह रहे हैं अर्जुन कि दोषैरेतैः कुलघ्नानां
दोषैरेतैः कुलग्नानां।
दोषैरेतैः कुलघ्नानां
दोषैरेतैः कुलग्नानां।
वर्णसंकरकारकैः
वर्णसङ्करकारकैः।
वर्णसंकरकारकैः
वर्णसङ्करकारकैः।
उत्साद्यन्ते जातिधर्मा।
उत्साद्यन्ते जातिधर्मा।
उत्साद्यन्ते जातिधर्मा।
उत्सादन्ते जातिधर्मा।
उत्साद्यन्ते जातिधर्मा।
उत्सादन्ते जातिधर्मा।
उत्साद्यन्ते जातिधर्मा।
उत्सादन्ते जातिधर्मा।
उत्साद्यन्ते जातिधर्माः।
उत्साद्यन्ते जातिधर्माः।
धर्माः।
धर्माः।
कुलधर्माश्च शाश्वताः।
कुलधर्माश्च शाश्वताः।
कुलधर्माश्च शाश्वताः।
कुलधर्माश्च शाश्वता शाश्वताः।
दोषैरेतैः कुलघ्नानां।
दोषैरेतैः कुलघ्नानां।
वर्णसङ्करकारकैः।
वर्णसङ्करकारकैः।
उत्साद्यन्ते जातिधर्माः।
उत्साद्यन्ते जातिधर्माः।
कुलधर्माश्च शाश्वताः।
कुलधर्माश्च शाश्वताः।
दोषैः एतैः कुलघ्नानां वर्णसंकरकारकैः उत्साद्यन्ते जातिधर्माः कुलधर्माः च शाश्वताः।
दोष
एतैः इन वर्ण संकर कारकैः वर्ण संकर कारक दोषैः दोषों से कुलघ्नानाम कुलघातियों के शाश्वताः सनातन कुलधर्माः कुलधर्म च और जाति धर्माः जाति धर्म उत्साद्यन्ते नष्ट हो जाते हैं। अर्जुन कह रहे हैं कि हे श्री कृष्ण, इन वर्ण संकर कारक दोषों से कुलघातियों के सनातन जो कुलधर्म हैं और जाति धर्म हैं, ये नष्ट हो जाते हैं। इसलिए उत्सन्न कुल धर्माणाम
उत्सन्नकुलधर्माणाम्।
उत्सन्न कुल धर्माणाम
उत्सन्नकुलधर्माणाम्।
उत्सन्न कुल धर्माणाम
उत्सन्नकुलधर्माणां
मनुष्याणां जनार्दन।
मनुष्याणां जनार्दन।
मनुष्याणां जनार्दन।
मनुष्याणां जनार्दन।
नरके नियतं वासो।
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 भवतीत्यनुशुश्रुम।
भवतीत्यनुशुश्रुम।
भवतीत्यनुशुश्रुम भवतीत्यनु
भवतीत्यनु। शुश्रुम।
शुश्रुम।
भवतीत्यनुशुश्रुम।
भवतीत्यनुशुश्रुम।
नरके नियतं वासो।
नरके नियतं वासो।
भवतीत्यनुशुश्रुम।
भवतीत्यनुशुश्रुम।
उत्सन्नकुलधर्माणां
उत्सन्नकुलधर्माणां
मनुष्याणां जनार्दन।
मनुष्याणां जनार्दन।
नरके नियतं वासो।
नरके नियतं वासो।
भवतीत्यनुशुश्रुम।
भवतीत्यनुशुश्रुम।
उत्सन्नकुलधर्माणां मनुष्याणां जनार्दन नरके अनियतं वासः भवति इति अनुशुश्रुम। अर्जुन कह रहे हैं जनार्दन कि हे श्री कृष्ण, उत्सन्न कुल जिनका कुल धर्म धर्माणाम नष्ट हो गया है, ऐसे मनुष्याणाम मनुष्यों का अनियतम अनिश्चित काल तक नरके नरक में वासः वास भवति होता है। इति ऐसा हम अनुशुश्रुम सुनते आए हैं। अर्जुन कह रहे कि हे श्री कृष्ण, कि जिनका कुल धर्म नष्ट हो गया है, ऐसे व्यक्तियों का नरक में अनिश्चित काल तक वास होता है, ऐसा हम सुनते आए हैं। इसलिए अहोवत महत्पापम
अहो बत महत्पापम्।
अहोवत महत्पापम
अहो बत महत्पापं
कर्तुं व्यवसिता वयम्।
कर्तुं व्यवसिता वयम्।
अहोवत महत्पापं कर्तुं व्यवसिता वयम्।
अहो बत महत्पापं कर्तुं व्यवसा व्यविसा व्यविसि
व्यवसिता वयम्।
व्यविस व्यवसिता वयं।
कर्तुं व्यवसिता वयम्।
कर्तुं व्यवसिता वयं।
कर्तुं व्यवसिता वयम्।
कर्तुं व्यवसिता वयं।
कर्तुं व्यवसिता वयम्।
कर्तुं व्यवसिता वयं।
यद्राज्यसुखलोभेन।
यद्राज्यसुखभोगेन।
यद्राज्यसुखलोभेन।
यद् कैसा गुरु?
यत् राज्य।
यद्राज्य।
यद्राज्य सुखलोभेन।
यद्राज्यसुखलोभेन।
यद्राज्य सुखलोभेन।
यद्राज्यसुखभोगेन लोभेन।
यद्राज्य सुखलोभेन।
यद्राज्यसुखलोभेन।
हन्तुं स्वजनमुद्यताः।
हन्तुं स्वजनमुद्यताः।
हन्तुं स्वजनमुद्यताः।
हन्तुं स्वजनमुद्यताः।
अहो बत महत्पापं
अहो बत महत्पापं
कर्तुं व्यवसिता वयम्।
कर्तुं व्यवसिता वयं।
यद्राज्यसुखलोभेन
यद्राज्यसुखलोभेन
हन्तुं स्वजनमुद्यताः।
हन्तुं स्वजनमुद्यताः।
अहो बत महत्पापं कर्तुं व्यवसिताः वयं। यत् राज्यसुखलोभेन हन्तुं स्वजनम उद्यताः। अर्जुन कह रहे हैं, अहो आश्चर्य है, वत शोक है कि हम लोग, वयम हम लोग बुद्धिमान होकर भी, यानी सब कुछ जानते हुए भी, महत महान पापम पाप कर्तुम करने को, करने के लिए व्यवसिता तैयार हो गए हैं। यत जो राज्य सुख लोभेन, राज्य और सुख के लोभ से स्वजनम स्वजनों को हंतुम मारने के लिए उद्यताः उद्यत हो गए हैं।